Hello friends, I hope that you all must be doing good. Friends, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान के बारे में। फ्रेंड्स, पाकिस्तान ने अभी अपनी नेवी में एक spy ship को ऐड किया है। फ्रेंड्स, ये वीडियो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये पाकिस्तान का पहला spy ship है। और अगर आप चैनल में नए हैं तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. Friends, recently Pakistani नौसेना को लेकर एक न्यूज़ रिपोर्ट सामने आई है जिसमें लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजनरी के जरिए इस बात का खुलासा किया गया है कि पाकिस्तानी नौसेना को अपना पहला जासूसी जहाज़ मिल गया है। ये पाकिस्तान का पहला जासूसी जहाज़ है क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान के पास कोई भी जासूसी जहाज़ नहीं था। और इस जासूसी जहाज़ का नाम PNS Rizwan है और PNS Rizwan का निर्माण चाइना के द्वारा किया गया है। तो फ्रेंड्स, देखा जाए ये indirectly Chinese made spy ship है, इसमें इनडायरेक्टली चाइना इन्वॉल्व है। फ्रेंड्स, वैसे पाकिस्तान की तरफ से अभी इस जासूसी जहाज़ को लेकर कोई भी बयान नहीं आया है, लेकिन माना जा रहा है कि पाकिस्तान ने इस spy ship को इंडियन नेवी की आईएनएस ध्रुव के काउंटर पार्ट में इंडक्ट किया है। और फ्रेंड्स, आईएनएस ध्रुव जो कि इंडियन नेवी का जासूसी वेसल है, जिसे 2021 में सैटेलाइट्स और बैलिस्टिक न्यूक्लियर मिसाइल्स को ट्रैक करने की कैपेबिलिटीज़ के साथ इंडियन नेवी में कमीशन किया गया था। वहीं रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडियन डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट के सोर्सेज द्वारा बताया गया है कि पाकिस्तान के इस spy ship का इस्तेमाल भले ही Pakistan Navy कर रही है, लेकिन इसमें चाइना उसकी मदद कर रहा है। फ्रेंड्स, इसके अलावा Pakistan Navy का PNS Rizwan भारत के आईएनएस ध्रुव की तुलना में काफ़ी छोटा है, लेकिन Pakistan Navy में इस जहाज़ के शामिल होने से पाकिस्तान उन देशों की सूची में शामिल हो जाएगा जिसमें अभी तक केवल चुनिंदा देश ही मौजूद हैं। और इन चुनिंदा देशों में Bharat, France, America, Britain, China और रूस जैसे देश आते हैं। लेकिन इन सभी देशों के द्वारा जो अपने अपने जासूसी जहाज़ हैं उनको उन्होंने खुद से ही विकसित किया है। लेकिन वहीं अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान ने इस spy ship को चाइना से खरीदा है। फ्रेंड्स, वहीं अगर पाकिस्तान के इस spy ship के बारे में बात की जाए तो पाकिस्तान ने PNS Rizwan के ऑपरेशन को अभी तक सीक्रेट रखा हुआ है और Pakistan Navy की तरफ से PNS Rizwan की अभी तक कोई पब्लिक फोटोग्राफ्स भी जारी नहीं की गई हैं। फ्रेंड्स, हालांकि इस जासूसी जहाज को मई से जून 2023 तक चीन से इंडोनेशिया तक के सफ़र के दौरान मरीन ट्रैफिक की वेबसाइट पर ट्रैक किया गया था, यानी कि उस टाइम तक इसकी जानकारी थी, क्योंकि इस दौरान इस जासूसी जहाज ने अपने ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम यानी कि एआईएस को ऑन किया हुआ था। इसके बाद से पाकिस्तान के इस जहाज ने ऑपरेशंस के दौरान किसी भी अन्य सैन्य जहाज की तरह एआईएस को चालू नहीं किया। अन्य सैन्य जहाज यानी कि जो मिलिट्री वेसल्स होते हैं वो ज़्यादातर एआईएस सिस्टम को बंद करके रखते हैं जब वो ऑपरेशंस में होते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको बता दें कि एआईएस यानी कि ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम, ये एक डेटा सिस्टम है जो कि टकराव से बचाने के लिए जहाज़ों को अपनी स्थिति बताते हैं और अन्य जहाज़ों की स्थिति प्राप्त करने की अनुमति भी देता है। हालांकि यह बात ध्यान देने वाली है कि इनमें से सभी जहाज़ों की स्थिति सही नहीं होती है, क्योंकि जो मिलिट्री वेसल्स होते हैं वो अपनी स्थिति हमेशा सही नहीं बताते हैं। फ्रेंड्स, वहीं अगर पाकिस्तान के इस PNS Rizwan के बारे में बात करें तो PNS Rizwan लगभग 87.2 मीटर लंबा और 19 मीटर चौड़ा है और इसे एक ऑफशोर सप्लाई शिप को मॉडिफाई कर तैयार किया गया है। फ्रेंड्स, साथ ही इस पाकिस्तानी जहाज को चाइना के फुजौ में स्थित फुजियान शिप बिल्डिंग लिमिटेड में बनाया गया है और इसी जगह पर चाइना ने 1866 में अपनी सबसे पुरानी चाइनीज शिप बिल्डिंग फैक्ट्री स्थापित की थी। फ्रेंड्स, इसके अलावा पाकिस्तान के PNS Rizwan में 3 डोम्स हैं और ये संभावित रूप से ट्रैकिंग डिवाइस और रडार हैं। फ्रेंड्स, वहीं एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि मॉडर्न वॉरवेयर में पाकिस्तान का PNS Rizwan और भारत के आईएनएस ध्रुव जैसे जहाज इंपॉर्टेंट रोल निभा सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, पिछले कुछ सालों में युआन वोंग 5 और जियांग यांग होंग 03 सहित कई अलग-अलग चाइनीज spy ship नियमित रूप से भारत के आसपास के देशों में रुक रहे हैं, जिसके चलते भारत को आसपास की सुरक्षा पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ रहा है और ये एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा बना हुआ है। इसके अलावा बहुत सारी इम्पॉर्टेंट परियोजनाएं के परीक्षण में भी देरी हो रही है, जिससे भारत पर अब अतिरिक्त सावधानी बरतने का दबाव बढ़ जाएगा। फ्रेंड्स, वैसे वही माना यह भी जा रहा है कि इस spy ship के निर्माण और इसके बाद चीन से पाकिस्तान के लिए प्रस्थान के बारे में भारत की गवर्नमेंट एजेंसीज और उसके सहयोगियों को स्ट्रैटेजिक रूप से उसकी जानकारी थी और वे नियमित रूप से इसे ट्रैक भी कर रहे थे। इसके अलावा यह जासूसी जहाज जो सैकड़ों किलोमीटर दूर होने वाली घटनाओं को सुनने और ट्रैक करने के लिए डिज़ाइन की गई है, इसकी कीमत बहुत अधिक है और पाकिस्तान जिस अनिश्चित वित्तीय स्थिति में है उसे देखते हुए इस घटनाक्रम से यह सवाल उठाना स्वाभाविक है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक द्वारा पाकिस्तान को नियमित रूप से दी जा रही आर्थिक सहायता क्या चाइनीज डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को दी जा रही है? तो फ्रेंड्स, इस सब के बारे में आपके क्या विचार हैं comment में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आए तो please do like, subscribe the channel, press the bell icon. Thank you so much.